शेयर कर रही हूँ आपके साथ E S I C S S O prelim second में मेरा कितना स्कोर आया है। तो देखिए सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव है स्कोर, रैंक फोर्टी वन है, परसेंटाइल नाइन्टी वन, accuracy eighty seven percent. English में मैंने तीस अटैम्प्ट किए थे, पाँच गलत हैं। रीजनिंग में छब्बीस अटैम्प्ट किए, तीन गलत हैं। क्वांट में बाईस अटैम्प्ट किए और दो गलत हैं। तो देखिए सेवेंटी एट अटैम्प्ट किए थे, उसमें से टोटल टेन रॉन्ग रॉन्ग हुए और सिक्सटी एट सही थे। फिर वो नेगेटिव करके sixty five point five score आ गया। टॉपर से मेरा बहुत ही कम है। ये टॉपर बच्चे पता नहीं क्या खाते हैं, इतना स्कोर लेकर आते हैं, समझ नहीं आता। और पता नहीं मेरा इतना स्कोर कभी आता क्यों नहीं है, जैसे इन बच्चों के ये वाले mock test में आ जाते हैं। और हम्म, या ये तो टॉपर का ही है सब कुछ, परसेंटाइल वगैरह। बच्चे कहते हैं हमेशा परसेंटाइल देखनी चाहिए, तो परसेंटाइल मेरी जैसे ऊपर मैंने दिखाई नाइन्टी वन है, बट मेरे को ऐसा लगता है नाइन्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा होनी चाहिए, जितनी ज़्यादा हो उतना अच्छा होता है। और एक्यूरेसी तो यार हंड्रेड परसेंट हो तभी बेटर होता है, क्योंकि गलत नहीं होना चाहिए। इंग्लिश में गलत होना चाहिए, जैसे मेरा रीजनिंग में गलत हो गया, क्वांट में गलत हो गया, पता नहीं क्यों हुआ। अभी चलो मैं एनालाइज़ करूँगी, फिर मैं देखूँगी मैंने कहाँ पर मिस्टेक किया है। तो चलिए अब मैं देखती हूँ एनालाइज़ करते हुए, इसके सोल्यूशन की तरफ आते हैं। तो ये इंग्लिश खुला है सबसे पहले, तो ना मेरे ये वाले रॉन्ग हो जाते हैं, ये जो फ्रेज़ रिप्लेसमेंट वाले होते हैं ना, पता नहीं क्यों रॉन्ग हो जाते हैं ये। हाँ, ये दो रॉन्ग हुए हैं मेरे, इनकी प्रैक्टिस करने की बहुत ज़रूरत है मुझे, मैं करूँगी। और और क्या रॉन्ग हुआ था, थर्ड वाला देखती हूँ। हाँ, ये क्लोज टेस्ट का मुझे लगा था ये होगा, बट वो नहीं था। एक रीडिंग कॉम्प्रहेंशन में ये गलत हुआ है, और एरर डिटेक्शन के भी दो रॉन्ग हुए हैं। तो अब मैं देखती हूँ रीजनिंग में क्या किया मैंने। रीजनिंग में पहला वाला इसमें क्या था ये, हाँ ये वाला ना, ये वाला रॉन्ग हुआ है। दूसरा ये नंबर वाला रॉन्ग हुआ है, तीसरा ये वाला रॉन्ग हुआ है। रॉन्ग नहीं होने चाहिए थे, पता नहीं क्या कर दिया मैंने। हम्म, इसमें ये वाला, इसमें नंबर्स बहुत बड़े थे, मैं जब कर रही थी मुझे लग ही रहा था ये रॉन्ग हो जाएगा। और सेकंड, हाँ ये क्वांटिटी वाला, ये ना मैंने गलत ऑप्शन टिक कर दिया। ये किया मैंने सही, पूरा सॉल्व सही किया और लास्ट में गलत ऑप्शन पे टिक कर दिया। बेवकूफ़ी कर दी यहाँ पे बहुत बड़ी। तो बस यही था इस mock test में। अब मैं थर्ड वाला दूंगी ना, फिर उसमें मैं सेवेंटी प्लस स्कोर लेकर आना है मुझे, मैं आपके साथ शेयर करूँगी उसे ज़रूर। Bye bye.